जय हिंद aspirants, this is Zaheer and welcome you back to SSBCrackExams. Iran और pakistan के बीच रिलेशनशिप्स पूरी तरीके से बिगड़े हुए हैं। रिसेंटली हमने देखा कि iran ने चंद मिसाइल दागे हुए थे jaish al adl के टेररिस्ट जो कि मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, pakistan में बेस उन्होंने अपना बनाया हुआ था, वहां पर उन्होंने अपने मिसाइल दागे हुए थे। अब इसी से रिटेलिएशन करने के लिए pakistan ने भी अपने चंद मिसाइल छोड़े हुए हैं iran पर, और वहां पर भी उन्होंने चंद बलूचिस्तान के सेपरेटिस्ट जो लिबरेशन फ्रंट्स वगैरह है वहां के बेसिस पर उन्होंने अटैक किया हुआ है। अब पूरी तरीके से डिप्लोमेटिक वॉर छिड़ा हुआ है और दोनों कंट्रीज के बीच पूरी तरीके से टेंशन छाए हुए हैं। आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि मामला बिगड़ा कहां पर और ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जिसे iran ने टारगेट किया हुआ था, क्यों स्पेसिफिकली ये iran के लिए एक थ्रेट बना हुआ था, हम सभी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो रिसेंटली न्यूज चैनल में छाया हुआ था कि iran ने जब अटैक किया उसके रिटेलिएशन में pakistan ने थर्सडे के दिन iran में अपने चंद टारगेट्स पर मिसाइल्स दागे हुए थे। अब देखिए, ऑलरेडी pakistan ने वार्न किया हुआ था तेहरान को, यानी कि iran को, कि Consequences बहुत ही बुरे होंगे। अब iran ने पहले jaish al adl ग्रुप, ग्रुप के हेडक्वार्टर्स पर यहाँ पर अटैक किया हुआ था, तो इन रिटेलिएशन pakistan ने क्या किया, चंद मिसाइल्स वहां पर छोड़े जहां पर दो बलूची सेपरेटिस्ट ग्रुप्स को उन्होंने टारगेट किया। एक तो बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट और दूसरा बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, जो कि iran के बॉर्डर्स में रहकर बलूचिस्तान के लिए, pakistan के बलूचिस्तान के लिए यहाँ पर काम कर रहे थे। अगर आप यहाँ पर मैप देखेंगे तो iran और pakistan दोनों बॉर्डर्स शेयर करते हैं और जिन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस की या फिर मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस की भी हम बात करें वो लगभग इसी साउथ ईस्ट या फिर साउथ वेस्ट रीजन्स में ही है। तो एक दूसरे के बॉर्डर के पास ही दरअसल ये कंफ्यूजन चल रहा है। तो उसी के चलते मिसाइल और ड्रोन के तहत यहाँ पर अटैक्स किए गए थे। पहले iran वालों ने ट्यूसडे में किए और अभी थर्सडे के दिन pakistan वालों ने इसे रिटेलिएशन किया हुआ था। अब देखिए, थोड़ा बहुत हम jaish al adl के बारे में बात करने की कोशिश करते हैं जिसका टारगेट था iran. सो, iran वालों ने जिस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के बेसिस पर अटैक किया हुआ था उस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का नाम था jaish al adl. ये ये दरअसल एक सुन्नी सलाफी ऑर्गेनाइजेशन है। एक बात आपको याद रखनी है कि iran शिया डोमिनेटेड है, तो पहले ही शिया और सुन्नी का पड़ता नहीं है। और jaish al adl ग्रुप जो है वो मेजॉरिटी सुन्नी बैक्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है, मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन, जो कि south eastern Iranian border Pakistan के रीजन में यहाँ पर वो काम कर रहा था। jaish al adl का माना अदल यानी कि जस्टिस होता है। सो jaish al adl यानी कि आर्मी ऑफ जस्टिस। ये 2012 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था और पहली बार ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन 2013 में लाइमलाइट में आया जब उन्होंने एक अटैक पर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम की हुई थी और उसी अटैक में लगभग 14 ईरानियन गार्ड्स की मौत हुई थी। अब देखिए, पर्पस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ने ये कहा किस लिए आपने अटैक किया हुआ था, तो उन्होंने कहा कि जो वायलेंट क्राइम्स iran iran की इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर कर रहा है जो कि सीरिया में, और जो वायलेंट ऑपरेशन सुन्नीस का हो रहा है iran में, बिकॉज ऑफ दैट हमने ये टारगेट किया हुआ था। And ever since then Iran की सरकार और jaish al adl के बीच ये टसल कंटिन्यूअसली चल ही रहा है। अब jaish al adl का सबसे इंपॉर्टेंट सा पर्पस यही है कि सिस्तान और बलूचिस्तान प्रोविंस का इंडिपेंडेंस यहाँ पर हो जाए iran के रीजन से, और साथ ही साथ बलूची जो लोग iran में जी रहे हैं उनके ज़्यादा से ज़्यादा हक और अधिकारों के लिए ये लोग लड़ रहे हैं। अब करंटली jaish al adl जो है वो सलाउद्दीन फारूकी नाम के एक पर्सन यहाँ पर लीड कर रहे हैं। अब इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन आप कह लिए कह लीजिएगा जुंदल्ला नाम का एक पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन इसका है। जुंदल्ला भी दरअसल एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ही है, तो उसी के फाउंडिंग मेंबर्स ने भी jaish al adl का यहाँ पर एस्टेब्लिशमेंट किया हुआ था। जुंदल्ला भी दरअसल एक सुन्नी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन सबसे बड़ा मेजर सेटबैक जुंदल्ला वालों को 2010 में लगा जब मैसिव अटैक्स यहाँ पर iran वालों ने किए हुए थे उनके बेसिस पर, और उनके सबसे इंपॉर्टेंट लीडर को उन्होंने पकड़कर एग्जीक्यूट किया था जिनका नाम अब्दुल मलिक रीगी है। And ever since then Jundallah पूरी तरीके से खामोश था। अब jaish al adl जो है वो यहाँ पर चर्चा में आने लग गया। iran के पास स्पेसिफिक पर्पसेस और इश्यूज क्या क्या हैं? देखिए, ये pakistan पर सिर्फ उन्होंने मिसाइल नहीं दागे, दरअसल इस तरीके के कपल ऑफ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को उन्होंने टारगेट किया एक ही दिन अटैक करने के लिए, और अटैक्स दरअसल इराक पर भी हुए हैं, सीरिया के लैंड पर भी हुए हैं और pakistan के लैंड पर भी हुए हैं। जहां कहीं पर भी वो वो ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनसे थ्रेट iran फील कर रहा है, या फिर जहां पर मिलिटेंट बेस ऑपोजिशन, iran के ऑपोजिशन वाले जो बना के रखे हुए हैं, वहां पर उन्हें टारगेट किया जा चुका हुआ है। So because of that Iran के पास एक क्लैरिटी है। उन, उनका कहना कॉमनली यही है कि एंटी ईरानियन टेररिस्ट ग्रुप जो है हमने उन्हें टारगेट किया हुआ है, किसी भी कंट्री के सॉवरेनिटी को हमने टारगेट नहीं किया हुआ है। और ये जो jaish al adl जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है वो आ, सीरिया और इराक में कुर्दिश रेबल्स वगैरह जो वहाँ पर लड़ रहे थे उनके लिए भी ये लोग सपोर्ट इकट्ठा करने की कोशिश कर रहे थे। अब pakistan ने बहुत बुरी तरीके से रिटेलिएशन यहाँ पर किया हुआ है। देखिए, अब डिप्लोमेटिक वॉर तो छिड़ा हुआ है, इमीडिएटली iran एम्बेसडर को एक्सपेल किया गया और स्ट्रॉन्ग टर्म्स में बताया कि ये कम्प्लीटली अनएक्सेप्टेबल है। और इमीडिएटली उन्होंने भी Balochistan Liberation Army, Balochistan Liberation Front जो कि उसी iran के बॉर्डर में पनप कर pakistan के खिलाफ काम कर रहे थे, उनके बेसिस को pakistan ने अटैक किया हुआ है। और अब ये ये सभी जो मामला, ये सभी जो कंफ्यूजन अटैक्स का उस वक्त आ रहा है जब pakistan में बहुत ही जल्द नेशनल इलेक्शंस होने वाले हैं और अभी करंटली वहां पर केयर टेकर सरकार चल रही है। तो ये थी चंद बातें आपको इस वीडियो में जाननी थी। वीडियो को एंड करने से पहले आप सभी को एक और बार याद दिला दूं कि SSBCrackExams के पास ssb interview से related full fledged online course available है। हर महीने इसके नए बैचेस स्टार्ट होते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इन्फॉर्मेशन शेयर कीजिएगा। We also provide you courses like NDA, CDS, AFCAT and Warrior 10 is a code which you should use so that you get 10% discount.
Meet you next time. Until then stay healthy, stay safe. Thank you for watching my lecture. जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssb interview, nda, cds, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।